Hello, second standard, subject English grammar, lesson number twenty five, India our country. Previous video में हमने इसका ए पार्ट जिसमें हमने ब्लैंक देखी थी, आज हम उसका करेंगे बी पार्ट, वही है सेम ब्लैंक है। इस बॉक्स में से आंसर चुनकर हमको सेंटेंस को कंप्लीट करना है। फर्स्ट है बॉक्स में नाम, वो है white, green, saffron, peacock, New Delhi, Ashok Chakra, tiger, Rabindranath Tagore, Bankim Chandra Chatterjee. सबसे पहले फर्स्ट से स्टार्ट करें, जन गण मन। प्रेयर के बाद हम गाते हैं ना जन गण मन, वो क्या है पता है? वो एक नेशनल एंथम है। Jana Gana Mana is the national anthem of India. क्या है जन गण मन? हमारे इंडिया का एक नेशनल एंथम है। It was composed by Rabindranath Tagore. और वो किसने कंपोज किया था? वो कंपोज किया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। फिर second, Vande Mataram is the national song of India. और वंदे मातरम क्या है? National song. Vande Mataram अगर आपको कोई पूछे कि वंदे मातरम क्या है तो बोलना कि वंदे मातरम जो है वो हमारे इंडिया का नेशनल सॉन्ग है। It was composed by Bankim Chandra Chatterjee. और वो किसने कंपोज किया था? बंकिम चंद्र चैटर्जी ने। उसके बाद third, dash is the capital of India, यानी कि हमारे इंडिया का कैपिटल कौन सा है? न्यू दिल्ली। ठीक है, अगर आपको कोई इंडिया का कैपिटल पूछे तो क्या होगा वो? New Delhi. Our national flag has band of three colours. आप सबने देखा है हमारा नेशनल फ्लैग? नहीं देखा है? सबने देखा है नेशनल फ्लैग। ये, ये होता है ना हमारा नेशनल फ्लैग। अब इसमें क्या लिखा हुआ है? इसमें कहा है कि द अपर बैंड is, इधर कलर का नाम लिखना है, शेफ सेफ्रॉन। तो अपर बैंड जो है यानी कि ये वाला जो कलर है वो कौन सा कलर है? सेफ्रॉन। फिर उसके बाद है the middle band is white. तो इधर हम क्या लिखेंगे? ये मिडल बैंड कैसा है? वाइट। उसके बाद The lower band is green. तो ये रहा लोअर बैंड, है ना। अपर बैंड यानी कि ऊपर वाला पट्टा, मिडल बैंड बीच वाला पट्टा, लोअर बैंड यानी कि सबसे नीचे वाला पट्टा। कौन से कलर का है? सेफ्रन, वाइट, ग्रीन। ये हम याद रखेंगे। फिर उसके बाद है in the centre of the middle band is the Ashoka Chakra. यानी कि ये कहा है कि हमारा जो ये नेशनल फ्लैग है उसके मिडल में जो ये चक्र है उसको कहा जाता है अशोक चक्र। फिर और वो अशोक चक्र कहाँ होता है? ये जो मिडल बैंड होता है उसके बिल्कुल सेंटर में अशोक चक्र होता है। फिर उसके बाद है the tiger is our national animal. Tiger क्या है? हमारा नेशनल एनिमल है। और six, the peacock is our national bird. और हमारा नेशनल बर्ड कौन सा है? पिकॉक। फिर उसके बाद है हमारे देश के कुछ लीडर, उनको कहा जाता है अवर नेशनल लीडर्स। जब अंग्रेजों के साथ हमारी लड़ाई हुई थी ना, तब यही सारे लीडर्स ने उनके साथ लड़ाई की थी ताकि हमको आज़ादी मिल पाए। उसमें फर्स्ट है महात्मा गांधी, तो ये पिक्चर है महात्मा गांधी का। फिर ये है जवाहरलाल नेहरू, फिर ये है रविंद्रनाथ टैगोर, फिर ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, फिर ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल और लास्ट डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर। तो ये थे हमारे नेशनल लीडर्स। इनको आप अच्छे से देखकर इनके नाम लर्न करना है आपको और ये एक्सरसाइज अपनी ग्रामर बुक में लिखना है। Thank you students.